Hello friends, welcome to our channel. आज हम skin brightening cream बनाने वाले हैं जो हमारी स्किन को लाइटन, टाइटन, ब्राइटन बनाती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमारी डैमेज स्किन को रिपेयर करेगी और ये क्रीम हमारी स्किन को पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट इन सभी चीज़ों से राहत दिलाएगी। तो चलिए क्रीम कैसे बनाना है देख लेते हैं। दोस्तों, क्रीम बनाने के लिए हमें एप्पल की ज़रूरत होगी। तो एप्पल को मैंने इस तरह से छोटा-छोटा काट लिया है और इसको हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से ग्राइंड हो गया है। अब इसको हमें स्ट्रेन करना है, इसका हमें जूस चाहिए जिससे हम अपनी क्रीम बनाएंगे। छन्नी की मदद से इसको स्ट्रेन कर रही हूँ। ये देखिए एप्पल का जूस बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम अपनी क्रीम तैयार करेंगे। तो क्रीम बनाने के लिए हमें दो से तीन चम्मच एप्पल का जूस चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलमंड ऑयल। यहाँ पे मैं बादाम रोगन शीरीन ऑयल यूज़ कर रही हूँ। तो वन टीस्पून यहाँ पे हम आलमंड ऑयल यूज़ कर रहे हैं। अब हम इसमें यूज़ करने वाले हैं एलोवेरा जेल। यहाँ पे मैं येलो वाला जो एलोवेरा जेल आता है वो यूज़ कर रही हूँ, आप ग्रीन वाला भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दो चम्मच एलोवेरा जो जेल ले रहे हैं और लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे एक विटामिन ई का कैप्सूल। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब तक कि क्रीमी कंसिस्टेंसी हमें मिल ना जाए तब तक हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। दोस्तों, हमने जो ये क्रीम घर पे तैयार की है इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जो कि साइंस ऑफ एजिंग के प्रोसेस को भी स्लो डाउन करती हैं। ये क्रीम हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करती है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड सपल बनाती है। प्लस इसके रेगुलर यूज़ से हमारी स्किन एकदम यूथफुल, स्पॉटलेस, रेडिएंट हो जाती है। तो दोस्तों, आप ज़रूर इस क्रीम को एक बार बनाना और इसको यूज़ करना। ये देखिए हमारी क्रीम बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए बिल्कुल परफेक्ट। अब आप कोई भी कंटेनर ले लीजिए, उसमें इस क्रीम को स्टोर कर लीजिए।
ये लीजिए, हमारी क्रीम बनकर तैयार है। अब इसको लगाना कैसे है, तो क्लीन फेस पर इसे अप्लाई करें दिन में दो बार। तो आप इस क्रीम को ज़रूर बनाइएगा और इसका रेगुलर यूज़ कीजिएगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि ये क्रीम कितनी इफ़ेक्टिव है। तो आप भी एक बार इस क्रीम को ट्राई करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इसके क्या रिजल्ट मिले हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।